Madhya Pradesh में आम आदमी पार्टी का संगठनात्मक विस्तार तेजी से किया जा रहा है। अन्य प्रदेशों की तरह Madhya Pradesh में होने वाले नगरीय निकाय चुनाव के साथ साथ विधानसभा 2023 के चुनाव में आम आदमी पार्टी अपने उम्मीदवार मैदान में उतारेगी। यह कहना है आपके प्रदेश अध्यक्ष पंकज सिंह का। ACN Bharat के मैनेजिंग एडिटर अरशद खान से खास बातचीत में पंकज सिंह ने कहा कि प्रदेश में तीसरा विकल्प तैयार हो गया है। आने वाले समय में जनता मूल मुद्दों को ध्यान में रखकर वोट देगी और आम आदमी पार्टी जनता के मुद्दों पर चुनाव लड़ेगी।
आम आदमी पार्टी ने दिल्ली में अपनी मजबूत सरकार बना रखी है। अब देश भर में कोशिश की जा रही है आम आदमी पार्टी द्वारा कि वो अपने पैर वहाँ पर भी मजबूत करे। Madhya Pradesh की क्या स्थिति है ये जानेंगे हम यहाँ के प्रदेश अध्यक्ष पंकज सिंह जी से और जानेंगे कि आम आदमी पार्टी क्या कर रही है। पंकज जी, स्वागत है आपका ACN Bharat में। आम आदमी पार्टी ऐसा लगता है कि सिर्फ और सिर्फ दिल्ली में ही मौजूद है, पूरे देश में कहीं उसका विस्तार होता नहीं नजर आता है। पंजाब की हम बात करें तो वहाँ पर ज़रूर आपने पिछले चुनाव में अपनी आमद दी थी, लेकिन अभी हम देख रहे हैं कि Madhya Pradesh हुआ, राजस्थान हुआ, उत्तर प्रदेश हुआ, बंगाल हुआ, यहाँ पर आम आदमी पार्टी की अभी भी वो भूमिका नहीं है जो दिल्ली में है।
आम आम आदमी पार्टी इस देश के अंदर अगर आप राजनीतिक इतिहास उठा के देखें तो सबसे तेज़ी से बढ़ने वाली पार्टी है। आठ साल पुरानी पार्टी है। इस पार्टी ने दिल्ली में तीसरी बार सरकार बनाया है। हम पंजाब में विपक्ष में हैं। इस बार हर सर्वे दिखा रहा कि आम आदमी पार्टी की वहाँ सरकार बनने जा रही है। हम गोवा में राज्य पार्टी है। हमने गुजरात में म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के चुनाव जीते, हमने कर्नाटक में चुनाव जीते, हमने यहाँ तक कि कश्मीर में जीता। Madhya Pradesh में हम लगातार संगठन विस्तार, संघर्ष जो जनता के मुद्दे हैं उन पे और जो आगामी नगर निकाय पंचायतों के चुनाव उनकी तैयारी के लिए कार्य कर रहे हैं। तो लगातार हमारे सम्मेलन हो रहे हैं, जिला पे कार्यकर्ताओं के साथ संवाद स्थापित करके आम आदमी पार्टी चुनाव की तैयारी कर रही है। हम लोग लगातार लगे हुए हैं। पार्टी नगर निकाय का चुनाव भी लड़ेगी और 2023 की ओर भी बढ़ रही है। तो आम आदमी पार्टी इस देश के अंदर सबसे तेजी से बढ़ने वाली पार्टी है। अभी हम जैसे अभी पाँच राज्यों के जो चुनाव हैं, चाहे पंजाब हो, चाहे उत्तराखंड हो, उत्तर प्रदेश हो, गुजरात हो, गोवा हो, इन राज्यों में हमारा संगठन तेजी से काम कर रहा है। हम लगातार लगे हुए हैं। जनता हमें उम्मीद भरी नज़रों से देख रही है।
क्या लगता है आपको कि Madhya Pradesh में क्योंकि दो ही पार्टी काम करती हैं, कांग्रेस और बीजेपी, तीसरी पार्टी के रूप में क्या आम आदमी पार्टी आम लोगों के लिए विकल्प बनकर खड़ी हो पाएगी? क्योंकि पिछले आठ साल में Madhya Pradesh में आम आदमी पार्टी का ऐसा कोई वजूद नज़र नहीं आया। आप विभिन्न प्रदेशों में जाकर चुनाव लड़े हैं, आपने बताया कि आप पंजाब में भी विपक्ष में हैं, आप गोवा में भी राज्य पार्टी के रूप में हैं, आप विधान अन्य विधानसभा क्षेत्रों में यानी विधान अन्य प्रदेशों में लड़ने वाले हैं, तो Madhya Pradesh में स्थिति ऐसी क्यों है अभी भी?
देखिए, आम आदमी पार्टी Madhya Pradesh में पहली बार नगरीय निकाय चुनाव लड़ने जा रही है। पार्टी यहाँ मजबूती से चुनाव लड़ेगी। हम हर वार्ड के लिए मैनिफेस्टो तैयार करेंगे, वार्ड के साथ साथ शहर का भी मैनिफेस्टो तैयार करेंगे कि शहर हमारे कैसे हों, वार्ड कैसे हों, कहाँ पे पार्क की, कहाँ पार्किंग की, कहाँ लेबर चौक की, कहाँ बस स्टैंड की कैसी ज़रूरतें हैं, कहाँ ड्रेनेज सिस्टम कैसा हो, इन सब चीज़ों को लेकर नगर निकाय के चुनाव लड़ेंगे। साथ ही नगर निकाय के चुनाव के बाद हम 2023 की तैयारी भी करेंगे। पार्टी तेज़ी से बढ़ रही है। कुछ राज्यों में हम वहाँ काफ़ी पहले आए, जहाँ आंदोलन का असर पहले हो गया वहाँ पहले आए। Madhya Pradesh में भी आएंगे, मजबूती से आएंगे। मैं एक बात ज़रूर कहना चाहूँगा कि यहाँ तीसरे विकल्प को इन दोनों पार्टियों ने पहले खड़े नहीं होने दिया। आप देखेंगे तो चाहे बालू का ठेका उठा के देखें, चाहे दारू का ठेका उठा के देखें, या कोई भी बड़ा ठेका सरकारी प्राइवेट कुछ भी देखें, भाजपा कांग्रेस के नेता उनके कार्यकर्ता मिल के इन ठेकों को चलाते हैं। इनको डर है कि अच्छी पार्टी कोई आ जाएगी तो हमारी दुकानदारी बंद होगी, इसलिए ये इनका सामना अभी बसपा सपा जैसी पार्टियों से हुआ होगा, आम आदमी पार्टी से नहीं हुआ है। आम आदमी पार्टी यहाँ मजबूती से आएगी। इनका जो रवैया है जनता को लूटने का, प्रदेश को लूटने का, उस रवैया को बंद करके आम आदमी पार्टी जनता का राज स्थापित करने का प्रयास करेगी।
आम आदमी पार्टी का उदय लोकपाल बिल से हुआ था। ये माना जाता है कि आम आदमी पार्टी एक ऐसी पार्टी है जो विरोध प्रदर्शन करती है या जनता के मुद्दे उठाती है और उसके बाद आगे बढ़ती है। आपको क्या लगता है Madhya Pradesh में ऐसे कौन से मुद्दे हैं जिनको उठाकर आप अपनी पार्टी को यहाँ पर मजबूती प्रदान कर पाएंगे?
Madhya Pradesh को 10 साल में अगर दिग्विजय सिंह अपने शासनकाल में कुएं तक जनता को लेके आए थे यहाँ की Madhya Pradesh की, तो शिवराज सिंह चौहान ने पिछले 17 साल शासन चला के उनको धक्का दे के कुएं में गिराने का काम किया है। इन दोनों पार्टियों ने प्रदेश को खोखला करने का काम किया। जिस मुद्दे की आप बात कर लें, बिजली का मुद्दा है। बिजली Madhya Pradesh में सरप्लस उत्पादन होता है। यहाँ साढ़े चौबीस हजार मेगावाट बिजली बनती है। आप कोयले से हो, पानी से हो, रिन्यूएबल एनर्जी के सोर्सेस आप देखें, सभी तरह की बिजली बनती है। उसके बावजूद प्रदेश में देश की सबसे महंगी बिजली शिवराज सिंह चौहान देते हैं। यहाँ तक कि जनता पे केस किए जाते हैं, लोगों के घरों पे नोटिसें भेजी जाती हैं। और दूसरी तरफ हम इसी प्रदेश से दिल्ली में बिजली खरीदते हैं, हम वहाँ निःशुल्क बिजली देते हैं। आप रोजगार की बात करें, पीएचडी किए हुए डॉक्टर्स, इंजीनियर्स सब लोग बेरोजगारी से त्रस्त आके न केवल सड़कों में घूम रहे हैं बल्कि आत्महत्या करने पे विवश हैं। किसानों का मामला देखें, 5 से 6 किसान रोज आत्महत्या कर रहे हैं। महिला अत्याचार के मामले में Madhya Pradesh में नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो का आंकड़ा कहता है कि Madhya Pradesh देश में नंबर 1 पे है। कुपोषण के मामलों में
आपने किसानों की बात की, एक बहुत बड़ा आंदोलन चल रहा था किसानों का कृषि बिल को लेकर, प्रधानमंत्री जी ने उसको वापस ले लिया है। आप इसको क्या सोचते हैं, ये क्या आने वाले चुनाव को लेकर इस तरह से घोषणा की गई है। हालाँकि जो किसान नेता हैं वो अभी भी इस चीज़ को मान नहीं रहे। उनका कहना है कि ये सदन में इसका विलय होना चाहिए, इसको ख़त्म वहाँ करना चाहिए। आम आदमी पार्टी क्या सोचती है, क्योंकि आम आदमी पार्टी भी लगातार आवाज़ उठाती रही है किसानों को लेकर, और आपके दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी ने भी इस मुद्दे को लेकर काफ़ी आवाज़ उठाई थी। उन्होंने कहा था किसानों का समर्थन है। तो क्या हर पार्टी ये सोच रही है कि किसान एक ऐसा मतदाता है, यदि उसको हम हमारी पाले में कर लेते हैं तो वो सरकार में आ जाएँगे?
देखिए, किसान मतदाता बस नहीं, किसान अन्नदाता भी है। किसान इस देश का पेट पालता है। आम आदमी पार्टी डे वन से किसानों के साथ खड़ी रही है, उनके आंदोलन पे उनकी मांगों का समर्थन करती रही है। आप देखेंगे तो किसान मुख्यतः दो मांगे कर रहे थे। पहला कि ये तीनों कानून वापस होने चाहिए, उनको काले कानून कहकर तमाम लोगों ने, देश भर के लोगों ने समर्थन किया। तो प्रधानमंत्री को अगर एक साल बाद एहसास हुआ कि उन कानूनों को वापस लेना चाहिए, फिर भी स्वागत है, लेकिन उसके साथ-साथ उनके दो शब्द इसलिए भी निकल आते कि जो 700 से अधिक किसानों ने शहादत दी, चाहे ठंड में, बरसात में, गर्मी में, इस आंदोलन को चलाने के लिए, उनके लिए भी दो शब्द निकलने चाहिए थे, श्रद्धांजलि अर्पित करने चाहिए थी। दूसरी जो मांग थी वो मांग है कि इस देश के अंदर न्यूनतम समर्थन मूल्य का कानून आए, वो कानून अभी आया नहीं। एक तो ये तीनों कानून वापस हों, दूसरा न्यूनतम समर्थन मूल्य का कानून बने, तो ये दोनों मांग पूरी होगी तो किसान अपना आंदोलन वापस लेंगे। किसान
आपकी दर, आपकी सरकार दिल्ली में थी, किसान दिल्ली के आसपास डेरा डाले हुए थे, लेकिन फिर भी हमें ये कहीं पर भी देखने को नहीं मिला कि आम आदमी पार्टी द्वारा उन्हें फुल फ्लैश तरीके से मदद की गई हो। किसान अपनी व्यवस्थाएँ खुद करते थे।
आम आदमी पार्टी का एक एक विधायक, कार्यकर्ता, यहाँ तक कि मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री सब लोग लगे हुए थे, हम सब लोग लगे हुए थे। किसान भाइयों को जहाँ चाहे पानी की, भोजन की, चाहे अन्य किसी तरीके की ओढ़ने के कपड़ों की ज़रूरत हो, हमने सब मदद की है, सहयोग किया है। डे वन से लेकर चाहे Madhya Pradesh में हमारे कार्यकर्ता लगातार आवाज़ उठाते रहे हों। हाँ, ये ज़रूर है कि वो आंदोलन किसानों का था, किसान नेतृत्व कर रहे थे, उसमें आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता या नेता कहीं फोटोबाजी करने नहीं पहुंचे। हमने समर्थन किया, सहयोग किया।
मेरे को मैं आपसे अंतिम सवाल पूछना चाहता हूँ कि यहाँ पर शिवराज और कमलनाथ के बीच हमेशा तनातनी चलती रहती है, ऐसे में क्या लगता है कि आम आदमी पार्टी के पास ऐसा कौन सा चेहरा है Madhya Pradesh के लिए जो इतने बड़े दिग्गज नेता, इतने अनुभवी नेता, आपकी पार्टी को तो आठ साल ही हुए, अभी नेताओं का बनना ही शुरू हुआ है, तो क्या लगता है आपको कि ऐसा कौन सा चेहरा होगा जो Madhya Pradesh में आप उसको प्रेजेंट करेंगे? क्योंकि कह रहे हैं आपके 2023 के विधानसभा चुनाव भी लड़ेंगे और नगरीय निकाय जो चुनाव होने वाले आने वाले समय में पूरे Madhya Pradesh में, उसमें भी आपके उम्मीदवार मैदान में जाएंगे, तो ऐसा कौन सा चेहरा है आपके पास Madhya Pradesh के लिए?
देखिए, एक तरफ जो आप शिवराज और कमलनाथ की बात कर रहे हैं, ये जनता के बीच में या टीवी चैनलों में आके एक दूसरे की बुराई करते होंगे, लेकिन वही कमलनाथ जो वादा करके आए थे कि अगर हम सत्ता में आते हैं तो व्यापम के घोटालेबाजों को जेल भेजेंगे। जब व्यापम की चार्ज शीट पे लिखा है कि सीएम हाउस से फोन आता था, उसके बाद कहाँ शिवराज सिंह चौहान पंद्रह महीने में जेल में गए, कहाँ उन्होंने कार्यवाही की? और जब शिवराज वापस खरीद फरोख्त करके तोड़ जोड़ करके फिर से सत्ता में आए तो वो कमलनाथ के ऊपर क्या कार्रवाई कर रहे हैं? कमलनाथ के आ, जो उनके धंधे चल रहे हैं, यहाँ तक कि सुनने में आ रहा उनके लोग सगे रिश्तेदार पावर प्लांट भी चलाते हैं, उन पर क्या कार्रवाई हो रही? तो ये सब मिले हुए लोग हैं, आपस में मिलके व्यापार करते हैं। इनका जो चेहरा है वो चेहरा धूमिल हो चुका है। आम आदमी पार्टी की जहाँ तक बात है, आम आदमी पार्टी समय आने पर हमारा राष्ट्रीय नेतृत्व माननीय मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी और राष्ट्रीय नेतृत्व जो तय करेगा, आ, कोई भी आम आदमी चेहरा बन के आएगा। और इन जो बड़े बहरूपिये बने लोग हैं, व्यापार चला रहे हैं राजनीति के नाम पर, सेवा के नाम पर, उनका चेहरा सच्चाई भी उजागर करेंगे और ईमानदार चेहरा भी जनता के सामने लाएँगे।
मेरा अंतिम सवाल आपसे ये कि अभी भी आम आदमी पार्टी में उतने कार्यकर्ता नहीं है जितने बीजेपी में है, कांग्रेस में है। कांग्रेस ने भी अभियान चला रखा है कि ज़्यादा से ज़्यादा को लोगों को जोड़ा जाए। बीजेपी कहती है करोड़ों की संख्या में दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी है, तो आम आदमी पार्टी के पास ऐसे Madhya Pradesh में कितने कार्यकर्ता बना लिए गए हैं और कितने बनाए जाना है जिससे आप स्टेबल हो चुके हो सकें Madhya Pradesh में?
आम आदमी पार्टी लगातार प्रदेश भर में सक्रिय है। हम सभी जिलों जिलों में हमारी टीमें हैं, हमारी विधानसभा स्तर पे टीमें हैं, हम वार्ड स्तर पे, ग्रामीण इलाकों पे, ग्राम स्तर पे पहुँच रहे हैं। हमारा उद्देश्य है कि हम जनता के पास जाकर जनता के सामने मजबूत और पूरा विकल्प दें। बाकी जनता का जो निर्णय होगा सर माथे पे होगा। भीड़ हो सकता है कि भाजपा के पास पैसा खर्च कर रही है, हो सकता है भाजपा जाति धर्म का खेल खेल रही है, अभी लुभा रही हो, लेकिन जनता समझती है, जनता समझदार है। उनके असली चेहरे को सामने लाकर जनता जो सही विकल्प है, मजबूत विकल्प है, वो सामने लाएगी। मैं एक बात जरूर आपके चैनल के माध्यम से कहना चाहूँगा कि एक तरफ तो वो राजनीति है जो दारू पे, जो जात पात पे, जो गुंडागर्दी पे आधारित है, जो भाजपा कांग्रेस लंबे समय से करते आ रहे हैं। दूसरे तरफ की राजनीति आम आदमी पार्टी की राजनीति है, जो अच्छी शिक्षा, अच्छा रोजगार, अच्छे अस्पताल, महिलाओं को सुरक्षा, उनके लिए बिजली, पानी, सड़क की सुविधाएं देने का काम करती है। तो अब मुद्दों की राजनीति के साथ आम आदमी पार्टी सामने आई है। जनता को तय करना है, अगर हम सही हैं तो आप अगर मौका देंगे तो हम आपके निर्णय को सर माथे पे रखेंगे। धन्यवाद।
हमसे बात कर रहे थे पंकज सिंह जी, जो प्रदेश अध्यक्ष हैं आम आदमी पार्टी के। उन्होंने बताया कि <clears throat> आने वाले समय में जब विधानसभा चुनाव होंगे Madhya Pradesh में तो आम आदमी पार्टी फुल फ्लैश मैदान में उतरेगी। नगरीय निकाय चुनाव में भी पार्टी के कार्यकर्ताओं को मौका दिया जाएगा और वो सीधे सीधे जनता के संपर्क में आएँगे, उन्हें बताएँगे कि कौन सी पार्टी क्या काम करती है और किसे उन्हें चुनना चाहिए। ये आने वाला समय ही बताएगा कि आम आदमी पार्टी Madhya Pradesh में अपने पैर कितने मजबूत कर पाती है। कैमरा पर्सन सादिक अब्बासी के साथ अरशद खान, ACN Bharat, Indore.